एक फरवरी से बहुत कुछ बदलने वाला है। जहां केंद्र सरकार इस दिन अंतरिम बजट पेश करेगी, वहीं लोगों को जिंदगी में बहुत तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे। इसमें बैंक खातों से लेकर के ऑनलाइन पोर्टल से सामान खरीदना व आरक्षण तक शामिल हैं। इसके अलावा बजट पेश करने के साथ ही कुछ सामान उसके बाद से ही महंगा हो सकता है। आइए जानते हैं कि शुक्रवार से आपकी जिंदगी में क्या और कौन से महत्वपूर्ण बदलाव हो जाएंगे। महंगा होगा ऑनलाइन सामान खरीदना। अमेजन, फ्लिपकार्ट जैसी ई कॉमर्स वेबसाइट से सामान खरीदना महंगा हो जाएगा। शुक्रवार से इन कंपनियों पर सामान खरीदने पर बड़ी छूट या फिर कैशबैक नहीं मिलेगा। वहीं छोटे खुदरा व्यापारियों को अपना सामान ऑनलाइन बेचना थोड़ा आसान हो जाएगा। सरकार द्वारा ई कॉमर्स कंपनियों पर लागू होने वाले नए नियम शुक्रवार से लागू हो जाएंगे। बचत खाते में जमा रखने होंगे इतने रुपए। अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहक हैं तो फिर शुक्रवार से बचत खाते में हर तिमाही दो हजार रुपये रखने होंगे। इस सीमा में दोगुने की बढ़ोतरी की गई है। इस संबंध में बैंक एसएमएस भेजकर अपने ग्राहकों को जानकारी दे रहा है। अर्ध शहरी क्षेत्रों में इस सीमा को पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर एक हजार रुपये कर दिया गया है, जबकि ग्रामीण क्षेत्र के उपभोक्ताओं के लिए कोई सीमा नहीं है। लागू होगी गरीबों के लिए आरक्षण व्यवस्था। केंद्र सरकार द्वारा सरकारी नौकरियों व शिक्षण संस्थानों में गरीबों के लिए दस फीसदी आरक्षण की व्यवस्था भी शुक्रवार से लागू हो जाएगी। केंद्र के अलावा देश के कई राज्यों में भी इस व्यवस्था को लागू किया जाएगा। फिलहाल इसे सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों में लागू किया जाएगा। यह आरक्षण इन कंपनियों की ओर से की जाने वाली सीधी भर्तियों में लागू होगा। इसके लिए department of public sector enterprises की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। इस समय देश में केंद्र सरकार की ओर से सार्वजनिक क्षेत्र की तीन सौ उनतालीस कंपनियों का संचालन किया जाता है, जिनमें मार्च 2018 तक दस दशमलव आठ आठ लाख लोग काम कर रहे थे। बजट में बढ़ सकता है सेस। तंबाकू, पेट्रोल व डीजल पर सरकार से इसको बजट में बढ़ा सकती है। अगर ऐसा होता है तो फिर यह वस्तुएं भी तत्काल प्रभाव से महंगी हो सकती हैं। हालांकि जानकारों का मानना है कि चूंकि सरकार इस बार अंतरिम बजट को पेश कर रही है, ऐसे में हो सकता है कि वो इसके बारे में घोषणा न करे। ऐसे में लोगों को थोड़ी राहत मिल सकती है।